अपने जीवन के संगर्सों का सामना करने के लिए आपको मजबूत होना होगा हम जानते हैं कि जीवन संगर्स से बरा है और जब हम कुछ हासिल करने की कोशिस करते हैं तो हम जीवन में बहुत संगर्स करते हैं लेकिन आपको याद रखना चाहिए कि ये चीजे सफलता का एक हिस्सा है इसके लिए उनसे दुखी होने के बजाए आपको उनका सामना करना चाहिए और ऐसा करने के लिए आपको मजबूत होना पड़ेगा समस्याओं से बाहर निकलने में कोई आपकी मदद नहीं करेगा केवल आप ये अपने लिए ऐसा कर सकते हैं आपके जीवन में ऐसे बहुत से लोग होंगे जो आपके सुख दुख में हमेशा साथ रहते हैं लेकिन जब आपको अपने लची को प्राप्त करते समय किसी समस्याओं करना पड़े तो आपको ही अकेले उसका सामना करना पड़ेगा क्योंकि यहां आपकी याक्तरा है जिसे आपको अकेले पूरा करना है आपके दुस्मन आपको नीचे धखेलने की कोशिस करेंगे लेकिन आपको इतना मजबूत होना होगा कि आप उन्हें चवाब दे सके दुर्भाग इसे हर किसी के जीवन में हमेशा कुछ दुस्मन होते हैं या आप कह सकते हैं जो लोग आपका बाला नहीं करना चाहते हैं ऐसे लोग बस आपको नीचे धखेलना चाहते हैं और आपको खुसी में नहीं देख सकते इसलिए उन लोगों के लिए आपको मजबूत होना होगा ताकि आप सफलता प्राप्त करके उन्हें मूतोड जवाब दे सके आपके जीवन की न्यू मजबूत होनी चाहिए ताकि आप एक बहतर भविस का निर्माण कर सके हर कोई अपने भविस को बहतर और उजोल बनाना चाहता है तो इसके लिए आपको एक मजबूत आधार बनाना होगा ताकि जब भी आपकी हिमट ऊटेगी तो आप रुकेंगे नहीं बलकि आप सफलता प्राप्त करने तक पोसिस करते रहेंगे चुनोतियों को सिवकार कर अपने रास्ते पर चल पड़ो और आप मजबूत बनते जाएंगे लोग समझते हैं कि आप जीवन में कोई बड़ी चीज हासिल नहीं कर सकते वो आपको निचा दिखाएंगे लेकिन ऐसा करने की परवान ना करें आपको ध्यान केवल अपने लच पर रखें आपकी रा में आने वाली मुश्किले आपको मजबूत कर देंगे अपने जीवन के हर पथर को हीरे में बदलना सुरू कर दे उनकी चमकाल की जीवन को उजवल बना देगी आपका जीवन बहुत सारी समस्यां और संगर्सों में हो सकता है लेकिन अगर आप मजबूत हैं तो ये सबी चीजे माइने नहीं रखने आप अपनी हर समस्या का समाधान पा सकते हैं और अपने जीवन को बहतर बना सकते हैं आप डर में आपका जीवन नहीं जी सकते, आपको निडर जीवन जीने के लिए मजबूत होना पड़े। हमारे जीवन में कई तरह की असंकाएं होती हैं, लेकिन अगर हर चीज से डरते रहोगे, तो आप जीवन में आगे नहीं बढ़ पाओगे, आपको एक मजबूत व्यक् कावित नहीं हो सके, कई लोगों को दूसरों का मजबूत उड़ाने और उन्हें नीचा गिराने की आदत होती है, वे किसी को भी सफस देखना नहीं चाहते, ऐसे लोग जीवन में काटे की तरह होते हैं, जो हमेसा चुपते रहते हैं, इसलिए आपको हमेसा मजबूत होना चाहिए कि आप आसानी से उनका सामना कर सकें, जीवन में इतना मजबूत बने की कोई आपको दराने की हिम्मत ना कर सके, यदि आपको कोई डराता है और यदि वे आपके दोरा किये जाने वाले सभी कामों में बाधा डालते हैं, तो आपको उन्हें जवाब देना होगा, आपको खुद को मजबूत बनाना होगा ताकि वे आपको कभी डराने की हिम्मत ना कर सके, मजबूत बने ताकि आप अपनी समस्याओं से लड़ सके, अन्यता आपको अपने लच्छों को होना होगा, हम अपने जीवन में असीमित समस्याओं का सामना करते हैं और कभी कभी ये हमें तोर देते हैं लेकिन अब आपको मजबूत होना होगा और उनसे लड़ना होगा जदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप अपने जीवन में बहुत कुस्क हो देंगे। बहुत मजबूत होना पड़ेगा इससे आपको धर रहने में मदद मिलेगी एक मजबूत विक्ति वह है जो लाकों परेसानियों के बावजूद दी मजबूत धड़ा रहे जैसे कि हम जानते हैं कि समस्यां हमारे जीवन का एक हिस्सा है इसके लिए हम अपने जीमन में बहुत सारी समस्यां का सामना करते हैं लेकिन केबल एक मजबूत विक्ति इन सभी समस्यां का सामना कर सकता है और ऐसे विक्ति सभलता प्राप्त करने में सच्छतम होते हैं सहासी बनो अपने लच्छ को पाने के लिए हिम्मत रखो और एक दिन सभलता तुम्हारे कदमों में होगी जोखिम लेने से डरो मत बस सहासी बनो कोशिस करने और अपने लच्च को प्राप्त करने के लिए हिम्मत करो यदि आप एक सफल व्यक्ति बनना चाहते हैं तो आपको मजबूत होना होगा आपको खुद पर विश्वास होना चाहिए कि आप मजबूत हैं तभी आपके लिए खुद को विश्वास करना आसान होगा हमारी आसा और विश्वास कुछ भी संभोग कर सकता है यही करण है आपको अपने जीवन पर तरन विश्वास होना चाहिए कि आप सब कुछ हांसिल कर सकते हैं ताकि आपके लिए खुद को विक्सित करना आसान हो जाए आपके नफरत करने वालों को जलन होगी जब वे आपको मजबूत वेक्तरतु को देखेंगे इसलिए एक मजबूत वेक्तरतु का निर्माड करें आपको हमेशा अपने व्यक्तोतु का निर्मार करते रहना चाहिए और एक दिन जब दुनिया आपकी प्रसंसा करेगी आपके नफरत करने वाले इर्षा महसूस करेंगे और वे भी आपका भला नहीं चाहते हैं जीवन में कुछ चीज़े आपके लिए प्रत्वूल हो सकती हैं लेकिन कोसिस करने पर आप उन्हें अनुकूल बना सकते हैं अपने कदम को आगे बढ़ाएं और अपने जीवन में वा सब कुछ हासिल करें जो आप चाहते हैं आपके जीवन में कई सबने होंगे जिनें आप सच करना चाहते हैं इसलिए सभी लक्षो को क्राफ्ट करने के लिए आपको हमेशा आगे बढ़ते रहना चाहिए या आपको हिम्मद देता है और आपको मजबूत बनाता है सफलता की यातरा आसान नहीं आपको इसे पूरा करने के लिए मजबूत होना होगा वेक्ति कितना मजबूत है या उसकी सफलता से पता चलता है जीवन में सफलता पाना एक बड़ा काम और बड़ी उपलब्दी है लेकिन सफलता पाने के लिए व्यक्ति को बहुत मजबूत और केंद्रित होना पड़ता है तो कोई व्यक्ति कितना मजबूत है या उसकी सफलता से जान सकते हैं आपको कभी भी अपने आपको सीमित नहीं करना चाहिए तो कि आप जितना स्वोषते हैं उससे अधिक सच्छा में अपने आपको तयार करें क्योंकि आपको नदी के प्रवा के विवरीत तयार ना है जब हम कुछ हांसिल करने की पोसिस करते हैं तो सब कुछ हमारी विवरीत हो जाता है इसलिए आपको इसलिए खुद को तैयर करना होगा ताकि आप इन सभी चीजों से लड़कर लगातार आगे पढ़ते हैं